नमश्कार और रामरम सभी भाईयों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल में आप लोग से बहुत-बहुत स्वागत हैं और आज जिस बारे में बात करने जा रहा हूं वो कबूतरों के पंखों से जुड़ी हुई है और पंक और पूँच जो कबूतर के पंक है और कबूतर की जो पूँच है वो किस तरीके से काम करती है और इनका परपस क्या है तो एक किस तरीके से कबूतर के जीवन में महत्पून होती है और ये अपना क्या रोल अदा करती है एक पक्षी के जीवन में उसके पंक और उसकी पूँच तो दोस्तो मैंने एक वीडियो कलियों के उपर बनाई थी कबूतर की जो शुरू के दस पर होते हैं वो कलिया कहलाई जाती है जो शुरू के उसके फ्लाइंग फैदर्स होते हैं उड़ने वाले पंक वो उसकी दस कलिया कहलाई जाती है और जब कबूतर बढ़ा हो रहा होता है तब वो एके करके जड़ती हैं निकलती हैं और जब आखरी कली जब निकल जाती है completely तो कब उतर बढ़ा हो जाता है यह मैंने आपको पहली वीडियो में अपनी में एक में बताया था उनको इंगलिश में बोला जाता है प्राइमरी रिमिंगिस हो सकता है रिमिंगिस बोलने में मेरी प्राइमरी रिमिंगिस जो की कबूतर के जीवन में या किसी भी पक्षी के जीवन में उसकी उडान में एक महत्पून रोल अदा करते हैं सारा का सारा दारोंदार कबूतर की उडान पर या किसी भी पक्षी की उडान पर उसके जो शुरू के दस पर है वो एक महत्पून रोल अदा करते हैं उसके जीवन में यह जो शुरू के दस पर होते हैं यह उसकी उडान में जब वो उडान बरता है नीचे बैठा हुआ है गईपे और उडान बरता है तो उसमें मदद करती है यह जब कभूतर अपनी पहली बार उडान बरता है तो इनी पंकों का रोल सबसे महत्पून होता है सारा का सारा जोर जो है इनी परो को लगाना पड़ता है यह हवा को काटते हैं और फिर उपर की तरफ लिफ्ट होते हैं जब यह एक बार लिफ्ट हो जाते हैं जो इसके फ्लाइट फ्लाइंग फैदर्स हैं जब उनका रोल पूरा पंक होता है पूरा एक बाजू होती है उसके अंदर लगबग 21 से 22 पर होते हैं और जो शुरू की 10 के लिए हैं उसके बाद जो पीछे के 10 पर होते हैं 10 से 12 पर उनको सेकंडरी रिमिंगिस बोला जाता है उनका भी किसी भी पक्षी या कभूतर के जिवन में एक महत्पुन रोल है जब कभूतर उचाई पर पहुच जाता है तब उन परों में हवा भर जाती हैं और वो कभूतर को तैराने का काम करते हैं मतलब कभूतर को हवा में एक इस्तिरता देते हैं वो उनमें हवा भर जाती है और हवा रुक जाती है जिससे की कभूतर हवा में तैर पाता है और अराम से अपनी उड़ान भर पाता है और ज्यादा देर तक उड़ भी पाता है तो इसलिए आपने लोगों की काफी जो secondary remnants होते हैं जो पीछे के पर होते हैं वो एक तो शरीर से चिपके हुए होने चाहिए चोड़े होने चाहिए और थोड़े लंबे होने चाहिए जिससे कि जो हवा है कभूतर एक बार थोड़ी उचाई पर पहुच जाए तो उसके अंदर हवा रुख सके और वो आस्मान में तैर सके तैरने का मतलब यह है कि उसको जो अपने flying feathers हैं जो शुरू के 10 पर हैं उन पर कम जोर लगे उसका उड़ने में इस तरीके से एक बुरी बाजू का रोल अदा हो जाता है और जो 22 या 23 पर होते हैं एक बाजू के अंदर सभी उस बाजू के अंदर जितने भी पर हैं जितने भी पंक हैं उनका महत्पून रोल है अगर एक भी पंक बीच में से निकला हुआ होता है तो उसमें से हवा क्रोस करती है और कबूतर की उड़ान पे भी ज़्यादा फरक पड़ता है और उसकी जो balancing है जो उसका हवा में तैरना है वो भी disturb हो जाता है पूरा अच्छी तरीके से इसलिए कबूतर ज़्यादा देर तक आसमान में रुक नहीं पाता उड़ नहीं पाता दोस्तों ये एक कालदवाज कबूतर है तो इसकी जो आगे की 10 कलियां होती है आगे के ये 10 पर होती है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ये जो पर हैं ये इसके उड़ने वाले पर होती है जिससे कबूतर आसमान में उड़ान बरता है तो ये बहुत ज़्यादा जरूरी होती है उड़ने के लिए और इसी के साथ ये पीछे के आपको शुरू के दस के बाद पीछे वाले पर दिख रहे हैं ये सेकंडर रिमिंगिस होती है जो शरील से चिपके हुए पंक होती है कि कैट यह उटा के ओर प्रीक वीचि किस तरीगे से उड़ने में अपना प्रोल अधा करती है। वो टेल किस तरीके से महतपूर्ण होती है। यह देखे है आपटी टेल लेखे यह पंजाबी बृड़ीड का कभूटर है काला दुबाज कभूतर और उडान में लगा हुआ है तो जो टेल का तो जो इसकी टेल है वो कितनी महत्पूर्ण होती है किसी भी पक्षी के जीवन में आईए उसके बारे में बात करते हैं कि कभूतर की पूँच कभूतर के जीवन में क्या रोल अदा करती है जादा तर कभूतरों की पूच के अंदर बारा पर होते हैं बारा पंक होते हैं और जो ये पूच है किसी भी पक्षी की कभूतर की या किसी भी पक्षी की ये उसको हवा में इस्थिर्था देती है उसको उड़ने में मदद करती है उसको एक दिशा दे ये उसको डारेक्शन देती है और सबसे मैत्पून रोल जो इसका है ये इसका है ये एक तरीके से किसी भी पक्षी का स्टेरिंग होता है जैसे गाड़ी का स्टेरिंग होता है वो किसी भी डारेक्शन में उसको मुड़ने में मदद करता है उसी तरीके से पूँच भी किसी भ करती है एक दिशा देती है जिस भी दिशा में उसको मुड़ना है और बैलंसिंग हवा में बैलंस बनाने में बहुत ज्यादा लाबदायग होती है और जब भी इन पर किसी बाज या बैरी का अटेक होता है आस्मान में तो जो पूँच है वो आपने देखी होगी वो जो भी बैरी के क्योंकि पूँच उन्हें इस्थिरता देती है और उनको डिरेक्शन प्रोवाइड करती है कि किस दिशा में उन्हें मुड़ना है और अच्छी तरीके से मुड़ने में मदद करती है उनकी और जिन कबूतरों की पूँच नहीं होती है लोग लांडा कर देते हैं क जहें वह काफी जादा उडान पर आसमान में चले जाते हैं जिन कबूस रह में पैका नहीं होते आफ कर दो आप लोगों से ही कहूंगा मैं अगर आपने किसी कबूसटर को च्छटाई का रखी है पूसके पर उसके छाट रखे हैं तो उसको उड़ाईए मत जब तक उसकी पूँच आना जाए सही से तो जो पूँच है अब इसके अंदर पूँच के अंदर भी दो तरीके की पूँच आ जाती है कुछ कभूतर खुली पर जो पूँच के पर है उन्हें खोल के उड़ते हैं और कुछ एक पत्ती पूँच बनाके उड़ते हैं मतलब पूँच का एक पर होता है और बाकी सारे के सारे 11 पर उसी पर के नीचे होते हैं बंद पूँच के कबूटर है वो हमेशा राउंड लंबा लंबा लेगा और काफी ज़्यादा उचाई पर भी जाएगा नहीं जैसे कि आपने लोफ लायर्स में देखा होगा मदरासी और पंजाबी में ये बंद पूँच के कबूटर होते हैं और ये लंबा चलना पसंद करते हैं और जिन भी कबूटरों की पूँच खुली होई होती है वो चक्कर में उड़ते हैं और जिस चट पे वो उड़ते हैं उसी चट के चकर लगाते रहते हैं जो खुली पूँच का कबूटर होता है वो बाज और बैरी का ज़्यादा तर शिकार बनते हैं उन कबूटरों के मुकाबले जिन कभूतरों की पूँच बंद होती है और जो पंक हैं पंकों पे भी आते हैं जो पंक होते हैं जिन कभूतरों के पंक छोटे होते हैं पूँच तक नहीं होते वो कभूतर लो फ्लायर्स होते हैं और नीचे नीचे उड़ना पसंद करते हैं आधिया आसमान में, जिन कभूत्रों के जो पर हैं, वो पूश्टक होते हैं, वो हाई फ्लायर्स होते हैं, और बुलंदी पर उड़ते हैं, आसमान में बंद होके उड़ते हैं, और उनको देखना पड़ता है बार बार, क्योंकि वो आसमान बंद हो जाते हैं, और जिन कभू कबूतरों के पूंच पूंच तक पर होते हैं वह बुलंदी तक उड़ते हैं और ऐसे कबूतर को बोला जाता है कि यह मीठी उडान का कबूतर है तो धीरे-धीरे पर मारता है और आस्मान में चला जाता है वो मेटी उरान वाले कबूतर होते हैं और एक जो तेज चलना पसंद करते हैं उन कबूतरों के जो पंक हैं वो छोटे होते हैं और उनकी बनावट में भी फरक होता है तो दोस्तो अभी तक जैसे मैंने आपको बताया पूँच उसके फ्लाइंग फैदर्स और जो उसके सेकेंडरी रेमिजेज हैं उनके बारे में बताया शुरू की दसकलियां पूँच और आखरी की दसकलियों के बाद के ग्यारा से बारा पर तो कबूतर की उड़ान में सबसे महत्मून रोल यही तीनों चीज निभाती है जो की सब कुछ निर्वर करता है इनी के उपर आप लोगों ने जो हवाई हवाई जाज आसमान में उड़ते हुए देखे हैं एरोप्लेंस देखे हैं उनका भी जो बेसिक स्टक्चर है उनका भी जो अकार है वो पक्षी की शेप का ही होता है दोनों साइड पंक होते हैं उसकी भी पूँच होती है एक पीना पूँच के आपने कोई भी हेलिकॉप्टर या आरोप्लें नहीं देखा होगा आपने हेलिकॉप्टर के अंदर देखा है उसके अंदर पंक नहीं होते मगर उसकी पूँच जब ओर होती है तो जो पूँच है वो उसको डारेक्षन देती है एक दिशा देती है उड़ने के लिए और जो पूरा पूरा अवियेशन सिस्टम है जो उडने वाले वीमान बनाए गए है वो सारा का सारा एक पक्षी के बोडि स्टुक्चर पे है हवा में उडने वाली बोड़ी होती है उसकी इसी लिए वो भी आसमान में तैर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप तक ये जानकारी पहुच पाई हो तो बहुत अच्छी बात है आप सभी लोग मुझे से जुड़े मुझे आपने सपोर्ट किया उसके लिए आपको हाथ जोड़ के धन्यवाद और आप लोगों से यही वंती करना चाता है अपना साथ मेरे साथ बनाए रखे ऐसे ही मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें जिससे की मुझे आगे बढ़ने का प्रोट सहान मिले यह दोस्तो जाए हिंद जाए बारत